का वेलकम है Pondicherry T ten women's new T ten series मतलब MVSD स्पेशल, यानी MVSD new T ten series में हमेशा से अच्छा करता आया है और उम्मीद करेंगे इस न्यू टी टेन सीरीज़ में भी हमारा वो फॉर्म बरकरार रहे, क्योंकि जब गेम जैसे जैसे आगे बढ़ते हैं ना वैसे वैसे पॉइंट्स अपडेट हो जाते हैं तो सारी दुनिया को पता लग जाता है कि कौन क्या करता है। लेकिन स्टार्टिंग के गेम्स में बहुत कम लोग रिसर्च करने वाले होते हैं, जैसे हम हैं या कुछ लोग आप में से भी होंगे या कुछ यूट्यूबर्स हैं, उसके अलावा बहुत कम लोग रिसर्च करते हैं तो आ, उनको उतना ज़्यादा नॉलेज नहीं होता जितना रिसर्च करने वालों को होता है। हाँ, समझते हैं कई बार ऐसा होता है कि आ, हमने एक प्लेयर को देखा है पांच गेम में लगातार बॉलिंग किया है, अच्छी बॉलिंग किया है, विकेट मिले हैं, लेकिन इधर आके बाई चांस दो ओवर में दस दे जाए लेकिन विकेट ना ले, वो लक के ऊपर भी डिपेंड्स होता है। कई बार ऐसा हो जाता है क्योंकि टी टेन है और कई बार अगर किसी गेंदबाज का ओवर महंगा हो जाए तो उसकी जगह दूसरा आ जाता है। टी टेन है इसलिए हमेशा से रिस्की तो होता है, इसलिए इन्वेस्टमेंट हमेशा से मीडियम रखना है और मिनी जीएल और जीएल ही खेलना है। हमेशा से मिनी जीएल जीएल पे टारगेट रखिए, ना कि एसएल पे, ऐसा मेरा मानना है। एसएल वहाँ पे खेले जहाँ पे रिस्क कम लेना हो, यानी कि आप अगर जहाँ पे रिस्क ना ले पाए ना वहीं पे एसएल खेले। चलिए चलते हैं, बात करते हैं एक इम्पॉर्टेंट बात के बारे में। आप लोग आके जुड़ जाइए हमारे टेलीग्राम चैनल पे। अब आपका सवाल होगा टेलीग्राम चैनल पे आके कैसे जुड़ना है, डिस्क्रिप्शन लिंक से। अगर डिस्क्रिप्शन लिंक वर्क ना करें तो जाइए टेलीग्राम पे, सर्च बार पे जाके क्लिक कीजिए, वहाँ पे जाके सर्च कीजिए FANTASY EXPERT MVSD, ये है हमारा चैनल, ये आपको मिल जाएगा। इधर आके जुड़ जाइए। Final team, final update, lineup के बाद जो भी इन्फॉर्मेशन आएगी सारी अपडेट्स आपको इधर ही मिलेगी। चलिए चलते हैं, बात करते हैं दोनों टीम्स के बारे में। अगर हम बात करें ना दोनों टीम्स के बारे में, आ, एंजल की टीम फाइनल खेली थी। आ, अगर हम बात करें ना कि एंजल्स की टीम ने क्या किया था उसमें, तो वहाँ पे ओपनिंग की थी एंजल्स की तरफ से शोभाना आशा ने, जो अभी इंटरनेशनल लेवल पे खेल रही हैं, और कमाल की इनिंग खेली थी 115 रनों की टी टेन में। It's a just like impossible task for any any cricketer. Man के लिए भी इम्पॉसिबल सा लगता है, ये तो वुमेन है। Amazing inning by the Shobhana Asha, impressive inning by the Shobhana Asha, वो भी फाइनल में जाके amazing amazing impressed, fully impressive inning. Shobhana Asha ने ही तीन विकेट भी निकाला था, कमाल की गेंदबाजी करके गई थी और इसीलिए इसीलिए अभी India के लिए खेल रही है। आ, उसके अलावा रोबिनी माने ने दो ओवर की गेंदबाजी की थी, तमन्ना निगम ने और अनन्या हेगड़े ने दो दो ओवर की गेंदबाजी की थी। अगर बात करें एक और गेम के बारे में, एंजल्स की तरफ से शोभाना आशा ओपन करते नजर आई थी, इस बार कुछ खास नहीं। आ, तमन्ना निगम एवरेज, शिवानी गुप्ता एवरेज, कार्तिकेयन कुछ खास नहीं, और उसके अलावा बैटर ने किसी ने भी कुछ खास नहीं किया। गेंदबाजी से अगर हम बात करें, दो विकेट आशा उतना कुछ खास नहीं, हेगड़े कुछ खास नहीं, आ, रोबिनी माने कुछ खास नहीं, और ना ही तमन्ना निगम ने उतनी अच्छी बॉलिंग की। अगर हम बात करें ना अब दूसरी टीम के बारे में, यानी कि हमारी क्वींस के बारे में ना, तो क्वींस की तरफ से गेंदबाजी करते नजर आई थी वर्षा चौधरी, दो विकेट इनके नाम रहे थे। सोनल पाटिल ने दो विकेट इनके नाम रहे थे। प्रियंका कौशाल ने अच्छी गेंदबाजी की थी, एक विकेट इन्होंने निकाला था। और अरुल और सत्संगी ने दो दो ओवर डाले थे। अगर हम बात करें एक और गेम के बारे में क्वींस के, तो ये गेम जीती थी क्वींस की टीम। अगर हम बात करें ना तो वर्षा चौधरी ओपन करती नजर आई थी रिंकी रजाक के साथ। नंबर तीन पे लिखिता विजी, चार पे सोनल पाटिल। अगर हम बात करें ना गेंदबाजी से अरुल के नाम एक विकेट रहा था, कौशल के नाम एक विकेट रहा था, लेकिन उसके अलावा वर्षा चौधरी, सोनल पाटिल और सत्संगी एवरेज ही नजर आई थी। अगर हम बात करें एक और गेम के बारे में ना कि बल्ले से किसने क्या किया था, आ, कहाँ गई, एक सेकंड वेट कीजिएगा, एक सेकंड थोड़ा सा, हाँ ये रही। अगर हम बात करें ना कि बल्ले से किसने क्या किया था, तो वहाँ से सीवी पांडे ओपन करते नजर आई थी average, Likhita Viji average, Sonal Patil average, Varsha Chaudhary और सत्संगी ने भी एवरेज ही किया था। चलिए चलते हैं Dream11 पे, वहीं पे जाके बाकी सारी बातें करते हैं। अगर हम बात करें दोनों टीम के तरफ से हम सबसे पहले मेन मेन प्लेयर्स कवर करेंगे। आपको कुछ बात याद रखनी होगी कि आ, कुछ प्लेयर्स शायद अवेलेबल नहीं हैं और कुछ प्लेयर्स इस टीम से उस टीम में जा चुके होंगे। अगर हम बात करें अभी फ़िलहाल के लिए एंजल्स की तरफ से, तो हम सबसे पहले रखेंगे इनकी तरफ से मेन प्लेयर तमन्ना निगम, दो ओवर की गेंदबाजी करेगी, टॉप में बैटिंग करती नजर आएगी, तो इनको रखना ज़रूरी होगा। अगर हम बात करें उसके अलावा ए रामामूर्ति आर को हम लोग हमारी टीम में रखेंगे, दो ओवर की गेंदबाजी करनी चाहिए, अच्छी प्लेयर है। आ, लेला तेजस्विनी को हम हमारी टीम में रखेंगे, क्वालिटी वाइज अच्छी पेसर है, दो ओवर की गेंदबाजी करनी चाहिए। एजुमलाई अच्छी स्पिनर है, लेकिन खेलती है या नहीं देखना होगा। डी मोहन राज के बारे में मैं बता दूं, ये क्वालिटी वाइज बहुत अच्छी स्पिनर है, अगर खेलती हैं तो इम्पोर्टेंट होगी। सीवी पांडे अगर खेलेगी तो ओपन करते नजर आएगी, और अगर ओपन करेगी तो हम लोग हमारी टीम में रख सकते हैं। उसके अलावा अगर बात करें फिलहाल के लिए मैंने वाई कार्तिकेयन को रखा है, क्योंकि ओपन के साथ एक ओवर एक आधा ओवर निकाल सकती हैं। साइली के बारे में सोच सकते हैं। अगर बात करें क्वींस की तरफ से, वहाँ से हम एस पटेल को रखेंगे। सबसे पहले हमारी टीम में दो ओवर के साथ ओपनिंग भी कर सकती हैं। यसी प्रेम कुमार पांडे अच्छी प्लेयर, जी आ, जी जिंसी जो है बहुत अच्छी प्लेयर हैं, अच्छी बैटर हैं quality wise. Drisha S part time bowling करती हैं, नज़र रख सकते हैं इन पे। अंजना भी ठीक ठाक प्लेयर हैं। विकेट कीपिंग में हमने एस रामा सेमी को रखा है। आ, बैटिंग के साथ वैसे भी दोनों विकेट कीपर का उतना ज़्यादा रोल कहीं भी नज़र नहीं आ रहा। आ, तो ये बात आ, अगर बात करें ना बॉलिंग सेक्शन में हमने माया सोनावने को रखा है। देखना होगा कि खेलेंगे कौन, क्योंकि लाइनअप पे बहुत कुछ डिपेंड है कि उसी हिसाब से डिसाइड होगा कि ओवर किसको कितने मिल सकते हैं। फिलहाल हमने बीवी निहारिका और भाई प्रेम कुमार पांडे को रखा है। अगर हम बात करें ना।
अगर हम बात करें कि ऑप्शन में आपके पास चॉइसेस अब लास्ट प्लेयर की बचती हैं, जहाँ पे आपके पास चॉइसेस क्या है, पी सर्वानंद पार्ट टाइम एक से दो ओवर की गेंदबाजी करती है, वैसे फुल टाइम करती थी पहले पावर प्ले में, लेकिन फिलहाल रिसेंट कुछ मैचेस से एक से दो ओवर ही डाले हैं, ठीक ठाक प्लेयर हैं, रख सकते हैं। We Dhanya average type bowler हैं, स्पिनर बहुत अच्छी है एस रमेश, आ, ये अपनी एजू मलाई डी मुरुगा दास के बारे में बात करें ना, मुरुगा दास के बारे में, ये अच्छी प्लेयर है, कभी भी आके एक से दो विकेट बैक टू बैक निकाल जाती हैं, कई बार ऐसा देखा गया है। आ, वैसे डी मोहन राज खेलेगी तो ये मेरी फाइनल टीम फाइनल पिक हो सकती है। एस अनिल लोनकर एक अच्छी प्लेयर हैं, रख सकते हैं। देखिए बाकी सब इधर जो है ना वुमेंस में कई बार ऐसा होता है कि पार्ट टाइम बॉलर्स बहुत ज़्यादा खेलते हैं, तो उस कंडीशन में कन्फ्यूज़न हो जाता है कौन कितने ओवर डाल जाए, तो ये बात हमेशा याद रखिएगा। लास्ट प्लेयर के रूप में मैंने फ़िलहाल के लिए सीवी पांडे रखी है जो ओपन कर सकती है, लेकिन हाई चांसेस है मैं इनको और इन दोनों को ड्रॉप करके जो भी बॉलर मेरे को लगेगा दो ओवर निकालेगी उनको रख सकता हूँ। बाकी सारी अपडेट्स आपको कहा टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा डिस्क्रिप्शन लिंक से, वहाँ पे आपको फाइनल टीम मिल जाएगी। अगर लिंक वर्क ना करे तो वहाँ पे जाकर सर्च कीजिएगा FANTASY EXPERT MVSD, आपको हमारा चैनल मिल जाएगा। वैसे मैं पहले ही बता दूँ, डी मोहन राज, एस अनिल लोनकर अच्छी प्लेयर है, अच्छी गेंदबाज है। दृशा एस पार्ट टाइम बॉलिंग करती हैं, ये वेलामुरुगन जी और अंजना बी भी पार्ट टाइम बॉलिंग कर सकती है। और डी मुरुगादास अच्छी पेसर हैं, एजुमलय और रमेश पार्ट टाइम एक आधा ओवर निकाल सकती हैं। सी बी सी के लिए दो ही सबसे बेहतरीन चॉइस मेरे हिसाब से, एस पटेल और टी निगम। टी निगम आ, निगम की टीम आ, टीम नहीं, टी निगम जो प्लेयर हैं वो जो है ना स्टेट लेवल खेल चुकी है, बहुत अच्छी प्लेयर क्वालिटी वाइज, जहाँ तक मुझे याद है शायद तमिलनाडु या ऐसे ही किसी टीम की तरफ से खेलती हैं। और एस पटेल टी टेन की एक अच्छी प्लेयर है, ओपनिंग के साथ दो ओवर निकालने चाहिए। फिलहाल हमारी ये टीम है, फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लीजिएगा। Thank you for the watching this video, hopefully हम लोग अच्छा करेंगे।